Hello छात्रों, नमस्कार। प्रश्नावली 2.3 NCERT गणित कक्षा 10। आज हम लोग प्रश्न 2 देखेंगे और वीडियो को पूरा देखिएगा तभी आप इस सवाल को समझ पाएंगे। इस वीडियो में हमने दो सवालों को लिया है, एक प्रश्न 2 है और एक प्रश्न 3 है। ठीक है, मेरा नाम है Deepak, new light with Deepak में आपका स्वागत है। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। प्रश्न है, एक त्रिघात बहुपद प्राप्त कीजिए जिसके शून्यकों का योग दो शून्यकों को एक साथ लेकर उसके गुणनफलों का योग तथा तीनों शून्यकों के गुणनफल क्रमशः 2, -7 और -14 हैं। हमें क्या ज्ञात करना है? त्रिघात बहुपद। तो आपको लिखना है माना त्रिघात बहुपद, माना त्रिघात बहुपद बराबर ax cube plus bx square plus cx plus d। ये आपका त्रिघात बहुपद है, यानी जिसमें घात 3 होता है वही त्रिघात बहुपद होता है और सामान्यतः वह 4 पदों में होता है। पहले जो x cube का गुणांक होता है वो a है, x square का जो गुणांक होता है वो b है और x का गुणांक c है और यहाँ पर d में किसी x का गुणांक नहीं होता है ना। यही हमको ज्ञात करना है। और इसके जो शून्यक हैं वो शून्यक क्या होते हैं? सामान्यतः हम अल्फा, बीटा और गामा मान के चलते हैं कि इसके यही शून्यक होते हैं। अब चूंकि हमारे शून्यक दिए गए हैं 2, -7 और -14, ये शून्यक नहीं है बल्कि शून्यकों का योगफल, गुणनफल का योगफल और गुणनफल है। तो देखिए क्या करेंगे, चूंकि योगफल जो होता है वो alpha plus beta plus gamma है ना, और बराबर होता क्या है, माइनस बी बटे ए। माइनस बी का मतलब कि यहाँ एक्स स्क्वायर का जो गुणांक है वहाँ पे जो लिखा गया है वो, और एक्स क्यूब का जो गुणांक है वहाँ जो लिखा गया है वो यहाँ पे लिखा जाता है। तो चलिए alpha plus beta plus gamma का मतलब साफ साफ लिखा है 2, तो आप इसके नीचे क्या लिख देंगे, 2 बराबर माइनस बी बटे ए। क्लियर। अब देखिए माइनस बी बटे ए बराबर 2 है, तो आप 2 को अगर भिन्न बनाना चाहो तो उसके नीचे आप लिख सकते हो 2 बटे 1। क्लियर, अर्थात b का मान -2, a का मान 1। अब फिर से अगले स्टेप में क्या होता है, alpha into beta plus beta into gamma plus gamma into alpha, यही होता है, और बराबर c बटे d, यही आप लोगों ने पढ़ा होगा।
तो अल्फा इंटू बीटा ये पूरा स्टेप में दिया गया है क्या, -7, तो आप यहाँ लिख देंगे -7 बराबर सी बटे ए। क्लियर। अब देखो यहाँ पे भिन्न नहीं है तो आप इसको भिन्न बना सकते हो। कैसे, -7 और उसके नीचे लिख दो 1, भिन्न बन गया। तो देखो यहाँ भी a बराबर 1, यहाँ भी a बराबर 1, यहाँ b बराबर -2 और यहाँ c बराबर -7। क्लियर। अब अगले स्टेप में हम चलते हैं। अगले स्टेप में क्या होता है, अल्फा का और बीटा का और गामा का गुणनफल, यानी अल्फा बीटा और गामा बराबर होता है -d बटे ए। क्लियर। तो क्या है, -14, -14 बराबर -d बटे ए। चलिए यहाँ भी कर देते हैं। तो आगे क्या लिखा जाएगा, -14 और नीचे क्या आएगा, कुछ नहीं है तो ए। तो इस तरह से आपका ए का मान आ रहा है 1, क्लियर, बी का मान आ रहा है -2, सी का मान आ रहा है -7 और डी का मान आ रहा है, यहाँ भी माइनस है यहाँ भी माइनस है, अर्थात +14। अब हमें क्या निकालना है, बहुपद। तो आपको लिख देना है बहुपद बराबर, बहुपद बराबर a x cube plus b x square plus c x plus d बराबर ए का मान आया है 1, 1 लिखा नहीं जाता तो आप छोड़ दीजिए, केवल लिखिए एक्स क्यूब। बी का मान आया है -2, तो क्या लिखिए -2 एक्स स्क्वायर। सी का मान आया है -7, तो लिख दीजिए -7x, और डी का मान आया है +14, तो आप लिख दीजिए +14। और ये आपका क्या हो गया, त्रिघात बहुपद। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ कि ये प्रश्न आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। देखिए हमने शुरुआत कहाँ से करी है, हमने शुरुआत हल डाल के की है और तीनों स्टेप में योग, गुणनफलों का योग और फिर नीचे तीनों शून्यकों का गुणनफल, और देखिए इस तरह से आ गया। चलिए अब दूसरा प्रश्न देखते हैं। सॉरी, यहाँ 14 है, 14 है, समझ रहे होंगे ना, क्योंकि यहाँ डी का मान 14 आया है तो 14 है।